कि यह गाइस वट इस अप्टिन्यों माइनम इस अप्टर तो मैं चैनल एंशिट गेमिंग आज मैं आपको बताने वालाओ कि प्रोड्यूस प्लास्टिक इन मायनकाफ्ट पॉकेट एडिशन विट बेजिक मशिनरी मोर चलो बिल्ट करना शुरू करते हैं सबसे पहले आपको चाहिए एक स्टीम जर्रेटर एक गैस कंडेंसर और यह तीम कीबल्स एक वाटर टेंक और एक फ्लूइड टेंक तो चलो बिल इसके अंदर आपको डालना है पानी आप इसकी कोई जरत नहीं है तो इसको आप बाहर दिखाल सकते हैं फिर आपको इहाँ पर इन तीन चीज़ करने आए आपको इहां पर रख ने दो पावर की बगद यह पावर प्लूइड प्रोडूस करने शुरू कर देगा पर आपको देखते कि यह लावा प्रोडुस कर रहा है कि नहीं इं प्रोर्णेक्ट करूंगा भिपन्या कि मैं तीन करते今日 कर सकते हैं कि वह सब्सक्राइब प्लिश्य कि अंदर का अनि котор him हम फिर से यहाँ पानी लगा देते हैं तो अ कोई प्रत प्रत कर रहा है नहीं है यह तो यह लगा रख रहाँ है अग GG fork रहा है उहां भाकई गलत लग गया चलो अब यहां पे रखते हैं यहां पे चार केबल्स अब मैं यहां पे लगा रहा हूं दो ब्लोक छोड़के एक लगा रहा हूं मैं यहां पे एक फ्लूइड पंप और एक यहां पे फ्लूइड पंप अब मैं इन तीनों को कनेक्ट कर देता हूं अब यहां पर रख रहा हूं मैं तीन लावा जनरेटर फिर से वैसे भी यहां पर बिल लग रहा हूं तीन लावा जनरेटर अब यहां पर आगया तीन लावा जनरेटर वहां पर भी तीन लावा जनरेटर आएगा हैं अब यह यह फावर प्लासटिक रिफाइनरि को आपको थोड़ा बहुत नियुकर्ण साहिए होगा आपको महेरी ऐपिजिट z informação आ तो यहां पर पावर प्रोडिस्ट कर रहा है अब मैं यहां पर लगा रहा हूं और प्लास्टिक रिफाइनरी चलो पहले यहां पर मैं और लगा देता हूं अब यहां पर फ्लूइड केबल्स और यहां पर प्लास्टिक रिफाइनरी अब यह देखो काम कर रहा है अभी भी मे प्लास्टिक रिफाइनरी काम करती है अगर आप चाहे तो इसको एकस्पाइंड कर सकते हैं यहां पे जनरेटर रखे और वहां पे भी तो मैं आपको रिकमांड करता हूं कि आप इस इस गैस कर देंसर को दो तीन लगा दे इसलिए यह जल्ली पावर प्रडूस करेगा तो यह थी आज की हमारी वीडियो तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आयो तो लाइक करना शैर करना सब्सक्राइब करना तेल देख कर बइबाई